हेलो एवरीवन, ब्लॉक टू पढ़ रहे हैं जिसमें हमने लास्ट टाइम पढ़ा था ex post facto research design और उसी को अब हम कंटिन्यू करेंगे। आज का टॉपिक शुरू हो रहा है essential requisites for interfering sorry inferring causal relationship, यानी कि हमें कोई भी कॉजल रिलेशनशिप इन्फेयर करने के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं। कॉजल रिलेशनशिप का मतलब यहाँ पे सिंपल है कि इसकी वजह से ये हुआ, एक्स की वजह से वाई हुआ है, इस इवेंट की वजह से वो हुआ है। तो एक चीज़ की वजह से दूसरी चीज़ हुई है, एक चीज़ उसका कॉज है। इसको हमें एस्टैब्लिश करने के लिए जो हमें रिक्विजिट्स होते हैं या एसेंशियल चीज़ें होती हैं वो यहाँ पे ये बता रहे हैं। तो पहली चीज़ जो एसेंशियल है वो है एसोसिएटिव वेरिएशन। एसोसिएटिव वेरिएशन का मतलब है इन ऑर्डर टू इन्फर और प्रिडिक्ट, जब हम इन्फर कर रहे हैं या प्रिडिक्ट कर रहे हैं और ये कंक्लूड कर रहे हैं that a particular effect Y is a result of the cause X, यानी कि एक्स जो है वो उसकी वजह से वाई हुआ है। तो एक्स कॉज है, एक्स जो है वो कॉज है और वाई उसका इफ़ेक्ट है, ठीक है। जैसे सपोज़ अगर ये बोले कि आ, कल आपने कुछ खाया था जिसकी वजह से आपकी जो है वो तबीयत आज ख़राब हो गई है, आपको फूड पॉइजनिंग हुई है या कुछ ऐसा है, तो वो कॉज है, वो इसका इफ़ेक्ट है, इसकी वजह से वाई हुआ है। There should be an association between them, उनके बीच में एक एसोसिएशन होनी चाहिए, एक कनेक्शन होना चाहिए। Therefore the researcher can come to a conclusion only after examining that a variation in X yields the effect of Y. अब ये कैसे पता चलेगा कि उनके बीच में एसोसिएशन है, उनके बीच में कनेक्शन है? वो तभी पता चलेगा जब जो एग्जामिनर है उसको एग्जामिन करेगा कॉज को, ठीक है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि आपने कल कोई खाया, बाहर से कुछ खाया जिसकी वजह से वो फूड, आपको फूड पॉइजनिंग हो गई, तो ये कैसे कहेगा डॉक्टर, एक रिसर्चर, एक डॉक्टर ये कैसे कहेगा जब तक वो उस फूड को एनालाइज नहीं करेगा या उस फूड के जो कंपोनेंट्स आपके ब्लड में, आपकी बॉडी में होंगे उसको एनालाइज नहीं करेगा, तब तक वो ये नहीं कह सकता कि उसकी वजह से आप बीमार हुए हो, ठीक है। तो इसको एनालाइज करना है, एक्स को, इसको एग्जामिन करना है। तो रिसर्चर क्या करते हैं, उसको मैनिपुलेट करके देखते हैं कि अगर हम उसको कम कर दें तो क्या होगा, उसको ज़्यादा कर दें तो क्या होगा, या उसको हटा दें तो क्या होगा। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं एक साइकोलॉजिकल स्टडी का एग्जांपल देके आपको समझाऊं कि अगर हम ये मानते हैं कि बच्चे जो हैं वो वॉयलेंट मूवीज़ जब देखते हैं, वॉयलेंट मूवीज़ जब देखते हैं तो उनके बिहेवियर में भी वॉयलेंस नज़र आती है, ठीक है। तो अगर हम ऐसा मान रहे हैं कि वॉयलेंट मूवी देखने से बच्चों का बिहेवियर भी वॉयलेंट होता है, तो अब हमें पहले इसको एग्जामिन करना है कि क्या एक्चुअली में ऐसा है, वॉयलेंट मूवी की वजह से वो वायलेंट होते जा रहे हैं खुद भी। तो उसमें हम क्या कर सकते हैं कि हम उसको एग्जामिन कैसे करेंगे कि हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि कुछ बच्चों को लैब में बुला के उनको वायलेंट मूवीज़ या वायलेंट कार्टून्स दिखाई और फिर देखा उनका बिहेवियर है। कुछ बच्चों को ज़्यादा देर तक दिखाया, कुछ बच्चों को कम दिखाया, मैनिपुलेशन कर रहे हैं, कुछ को नहीं दिखाया जो हमारा कंट्रोल ग्रुप है, और फिर देखा कि उनका बिहेवियर कैसे अलग था। तो यहाँ पे हम एसोसिएशन ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं कि एक्चुअली में जो है इसकी वजह से फ़र्क आया है या नहीं आया है। This is one thing. Another कह रहे हैं रिक्विजिट है कि सिस्टमेटिक ऑर्डर ऑफ इवेंट होना चाहिए। This event और process follows a consistent sequence और order. If variable x causes y, then variable x must occur before the simultaneously with y, before or simultaneously with y. अगर हम कह रहे हैं कि x की वजह से y होता है तो जब x होगा उसी के बाद तुरंत y होना चाहिए, तभी वो कॉज इफेक्ट का रिलेशन बनेगा। कि जब बच्चों ने वायलेंट मूवीज़ देखी उसी के बाद आप उनका बिहेवियर नोट करो, ऐसा नहीं कि आप उसके चार दिन बाद देख रहे हो जब हो सकता है किसी और चीज़ का इफेक्ट हुआ हो। तो जब एक्स हुआ उसके एकदम बाद या उसके साइमल्टेनियसली उसके साथ साथ ही वाई होना शुरू हो गया, कुछ खाया आपने और साथ साथ ही आपकी तबीयत ख़राब होनी शुरू हो गई, या उसके बाद तुरंत ही तबीयत ख़राब हुई, तो ही हम उसको इफ़ेक्ट मान सकते हैं और इसको कॉज मान सकते हैं। अगर बीच में कुछ और हुआ है तो वो एक्स के ऊपर हम पूरा भरोसा नहीं कर सकते कि वही कॉज है, क्योंकि दूसरी चीज़ें बीच में हो गई हैं। तो इसलिए एक सिस्टम होना चाहिए, एक ऑर्डर होना चाहिए कि X must be occurring before Y या साइमल्टेनियसली, ठीक है। फिर तीसरा है कि एब्सेंस ऑफ अदर कॉजेज। तीसरी चीज़ है कि दूसरे कॉज एब्सेंस होने चाहिए, एब्सेंट होने चाहिए इसके लिए। तो researchers should analyse each aspect of the causal relationship with full detail and find out the best possible cause और रीज़न और इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो बेस्ट पॉसिबल कॉज ढूंढना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया फूड पॉइजनिंग का, तो वो पहले फाइंड आउट करेगा कि क्या क्या कॉज है इसके फूड। अब फूड पॉइजनिंग तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि फूड की वजह से ही हुआ है, तो अब उसमें कौन से फूड की वजह से हुआ है, क्या बेसिकली क्या था जिसकी वजह से हुआ है। या अगर वायलेंट बिहेवियर की बात कर रहे हैं तो वायलेंस देखने के लिए कौन सी ऐसी चीज़ देखी थी जिससे वायलेंस हो रहा है, या बीच में कुछ और भी देखा था उन्होंने, एक्चुअल में कॉज क्या था, क्या ये घर में वायलेंस देखते हैं इसलिए ये वायलेंट है, या ये टीवी में वायलेंस देख के वायलेंट होते हैं। तो हमें वो देखना है कि एक्चुअल पॉसिबल बेस्ट जो रीज़न है उसका क्या हो सकता है। तो for example the etiology of cancer can be due to several factors. In an ex post facto research, the researcher find out the best possible reason that might have led. मतलब जैसे कैंसर वाला एग्जाम्पल हमने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था कि उसका बेस्ट पॉसिबल जो कॉज है वो ढूंढना है हमें कि वो बिहेवियर में वो चीज़ क्यों है, क्या रीज़न उसका था।
और उसमें दूसरे कॉजेज़ नहीं होने चाहिए। एब्सेंस ऑफ अदर कॉजेज़ मतलब उस टाइम फिर वो दूसरे कॉजेज़ नहीं होने चाहिए। तो जैसे अगर बोला जाए कि वो बच्चे कुछ बहुत बच्चे वॉयलेंट होते जा रहे हैं, तो उसमें आप बोल रहे हो कि वो टीवी देखने से वॉयलेंट हो रहे हैं, फिर उसमें वो दूसरे कॉज नहीं होने चाहिए कि उनके घर में भी वो वॉयलेंस देख रहे हैं या वो NEWS में भी वॉयलेंस देखते हैं, फिर वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अगर वो भी हैं तो फिर आप नहीं कह सकते कि वो एक ही फैक्टर से हो रहा है। तो ये रिक्विजिट्स हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जब भी हम रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करते हैं एक्स और वाई यानी इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में। तो स्टेप्स क्या होते हैं इस रिसर्च में, जैसे कि और रिसर्च में स्टेप्स होते हैं उसी तरह के रिसर्च इसी में भी, इसमें भी वही स्टेप्स हैं। जैसे आप प्रॉब्लम डिटरमाइन करोगे कि आपने एक्चुअली में स्टडी करना क्या है, किस चीज़ को स्टडी करना है, तो find out the problem and you determine कि हमने उस चीज़ को स्टडी करना है, तो you have to define the problem. Problem कुछ भी हो सकती है, जैसे अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है Psychology की स्टडी का कि बच्चों में जो वायलेंट बिहेवियर है, तो वो violent behaviour occurring in frequently occurring in children, उसमें वो वायलेंट बिहेवियर का आपका क्या मतलब है, उस प्रॉब्लम को आप डिफाइन करो कि what do you mean by the violent behaviour, ठीक है, तो वो चीज़ है। फिर लिटरेचर रिव्यू करो कि पहले से कुछ ऐसा हो रखा है बिफोर आपके भी किसी ने सिमिलर स्टडी कर रखी है या नहीं कर रखी है, रेलेवेंट स्टडी पहले से हो रखी है या नहीं, उसको थोड़ा सा रिव्यू करो। फिर हाइपोथेसिस फॉर्मुलेट करो, तो जैसे हमने हाइपोथेसिस बनाया कि because of watching violent movies children become more violent, हमने जस्ट एक हाइपोथेसिस बना दिया कि जो वायलेंट बिहेवियर है, if children watch violent cartoons और violent movies then they will show this behaviour regularly. तो ये हमारा हाइपोथेसिस है, आप इसको बनाओ कि कैसे बनाओगे आप हाइपोथेसिस अपने प्रॉब्लम का जिसको आप पढ़ रहे हो, स्टडी करोगे, जिसके ऊपर रिसर्च करोगे। देन डिज़ाइनिंग द अप्रोच, अब आपने प्रॉब्लम डिफाइन कर ली है, हाइपोथेसिस भी बना लिया है, ना researcher need to select the sample कि किसके ऊपर स्टडी करना है, तो बच्चों के ऊपर करना है तो कैसे करोगे, जैसे सैम्पलिंग में हम पढ़ चुके हैं कि सैम्पलिंग कैसे करनी है, ठीक है। They need to select the scale और कंस्ट्रक्ट इंस्ट्रूमेंट कि आप कैसे उस प्रॉब्लम को मेजर करोगे। मैं अगर मैं बोल रही हूँ मुझे वॉयलेंस को मेजर करना है तो मैं उसको मेजर कैसे करूँगी, कौन सा टूल यूज़ करूँगी, कौन सा आ, मेरे पास कौन सा ऐसा टेस्ट है जिससे मैं ये मेजर कर सकती हूँ, चेक कर सकती हूँ कि कितनी वॉयलेंस कर रहे हैं बच्चे। तो वो सारी चीज़ें कि डेटा कलेक्ट कैसे करोगे और सैम्पलिंग कैसे करोगे, कैसे अपनी स्टडी को एनालाइज करोगे और वेरिएबल्स के बीच का रिलेशन निकालोगे। Then validity of the research, तो रिसर्च जो अपनी रिसर्च है उसको वैलिडेट करना है, अपनी रिसर्च की सिग्निफिकेंस को वैलिडेट करना है। They need to be cautious regarding the extent to which their finding would be valid and significant and helpful in interpreting and drawing inferences. तो अपने रिसर्च के जो रिजल्ट्स हैं उनको वेरीफाई करना, उनको पब्लिश करना और उसको ठीक से इंटरप्रेट करना, उनके जो रिजल्ट्स हैं उनको ठीक से एनालाइज करना, इंटरप्रेट करना, ये बहुत ज़रूरी है कि वो वैलिड हो।
Then interpreting, uh, interpretation of the conclusion. Finally क्या होता है कि रिसर्चर जब एनालाइज करता है अपने रिजल्ट्स को, देन वो उसको इंटरप्रेट करता है and the researcher selects the best possible alternative causes which might have led to the effect. तो ये सारे स्टेप्स हैं आपके। अब ऐसे ही, अ, स्टेप्स एक और बताए हुए हैं, जेकब एट ऑल ने बताए हैं स्टेप्स, जो आप, आप दोनों में से कोई भी स्टेप्स आपको पूछे जा सकते हैं। वैसे तो आपको एक ही तरीके से पूछते हैं कि आप स्टेप्स बताओ इसमें क्या होते हैं। तो यहाँ जो स्टेप्स बताए थे वो बताए थे आइसेक और माइकल ने, और अगर <clears throat> आपको दोनों के ही आ जाते हैं तो हम दूसरे वाले भी देख लेते हैं जेकब्स के। तो यहाँ पे पहला स्टेप है कि प्रॉब्लम स्टेट करो, क्योंकि ऑब्वियसली पहला स्टेप ही यही होता है कि आप प्रॉब्लम डिफाइन करो। And then determine the <clears throat> following is the determination of the group to be investigated, यानी कि आपका सैंपल। तो two groups of the population that differ with regard to variable should be selected. तो हमें ग्रुप्स लेने हैं, कंट्रोल ग्रुप होता है, एक्सपेरिमेंटल ग्रुप होता है, उस तरीके से। फिर the next step refers to the process of collection of data. तो डेटा कलेक्ट करते हैं, उसमें कैसी टेक्निक्स हो सकती हैं, जैसे क्वेश्चनेयर, इंटरव्यू, लिटरेचर रिसर्च हो सकता है। चौथा स्टेप है कि हमने अपनी फाइंडिंग्स को इंटरप्रेट करना है और रिजल्ट्स को, और उसके बेस पे हमें ये देखना है कि हमारा हाइपोथेसिस एक्सेप्ट होता है कि रिजेक्ट होता है। तो ये थोड़ा सा शॉर्ट पे दे रखा है। Now strength and weakness of ex facto, post facto research, इसकी क्या एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। तो first of all it is saying कि no research can be perfect in itself. Obviously हर किसी रिसर्च के, अ, वो होते हैं, क्रिटिसिज्म्स होते हैं, स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस होती हैं। तो यहाँ पे स्ट्रेंथ क्या है, it is considered as a very relevant method in those behavioural research where variables can not be manipulated. तो पहला तो एडवांटेज ये है कि एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च वहाँ पे बहुत रेलेवेंट माना जाता है जहाँ पे हम, अ, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को ना मैनिपुलेट नहीं कर सकते क्योंकि वो ऑलरेडी चीज़ हो चुकी है। And the example of such researches can include many sociological, जैसे डेलिंक्वेंसी को देखना, स्टडी करना बच्चों में जो डेलिंक्वेंसी है, या अचीवमेंट्स को कि कोई, अ, बहुत ही, अ, अचीव, किसी ने कोई चीज़ अपना बहुत बड़ा अचीवमेंट है किसी की तो वो उसने कैसे करी, उस टाइप की चीज़ें। It is more useful than experimental research as it can be used in analyzing a cause on the basis of effect. तो यहाँ पे कॉज के देख के इफेक्ट को एनालाइज किया जाता है, जो कि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में नहीं हो सकता क्योंकि उसमें हम पहले कॉज मैनिपुलेट करते हैं तब उसका इफेक्ट देखते हैं। फिर इसमें लेस टाइम कंज्यूमिंग और इकोनॉमिकल है, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी कोई चीज़ हो चुकी है, आपको उसको एक्सपेरिमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, आप बस उसके पॉसिबल कॉजेज ढूंढ रहे हो।
Next, it gives a chance to the researcher to analyze the on basis of his personal opinion and then come out with best possible conclusion. यहाँ पे क्या होता है, रिसर्चर पहले अपनी खुद की ओपिनियन के बेस पे शुरू करता है कि अच्छा मुझे लगता है कि ये इस वजह से हुआ होगा, फिर आगे उसके बेस पे अपने और पॉसिबल कॉजेज़ ढूँढने की कोशिश करता है। हाँ, ये ऑब्वियसली कई बार गलत भी हो सकती है, तो ये एक तरह की वीकनेस भी कही जा सकती है, बट यहाँ पे चांस मिलता है रिसर्चर को अपनी पर्सनल ओपिनियन को प्रायोरिटी पर रखने का। वीकनेसेस में अब क्या है, लिमिटेशंस में क्या है? Ex post facto research, the researcher can not manipulate the independent variable. सबसे पहली तो वीकनेस यही है कि मैनिपुलेट नहीं कर सकते, हमारे हाथ में नहीं है। Researcher can not randomly assign the subjects to different group, sampling नहीं कर सकते आप, अपने रैंडमली असाइन नहीं कर सकते ना अपने हिसाब से कि एक एक्सपेरिमेंटल ग्रुप है, एक कंट्रोल ग्रुप है। ऑलरेडी जिनके साथ जो चीज़ हो चुकी है वो आपके, अ, वैसा ग्रुप है जो ऑलरेडी देख, जो जिसके साथ हो चुका है कुछ, तो वो आपका एक्सपेरिमेंटल ग्रुप ऑलरेडी बन चुका है, बस आप कंट्रोल ग्रुप बना के कंपेयर कर सकते हो। The researcher may not be able to provide a reasonable explanation for the relation between. यहाँ पे कई बार क्या होता है कि ऑलरेडी कुछ हो चुका है तो उसका कई बार ऐसा हो सकता है कि उसका कोई रीजनेबल एक्सप्लेनेशन ना मिले, जैसे कुछ चीज़ें मिस्ट्री में ही रह जाती हैं, उनका कोई कॉज नहीं मिल पाता है कभी, तो उस तरह की चीज़ों की बात करें कि ज़रूरी नहीं है ऐसा हो। तो lastly it is saying concept of POST HOC FALLACY. तो कई बार इसमें ये भी एक तरह की वीकनेस है, इसमें आप इसको फोर्थ पॉइंट में लिख सकते हो कि चौथी वीकनेस ये होती है। तो इसमें क्या होता है, while predicting the causal relationship between variable the researcher falls prey to the bias called the POST HOC FALLACY. कभी-कभी गलत मान लिया जाता है कि उसका गलत, अ, कॉज मान लिया जाता है। अब जैसे इसका बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है कि सपोज़ आप रोज़ डेली घर का खाना खाते हो, ठीक है, एक दिन आपने बाहर से खाया और आप बीमार पड़ गए, आपको ऑटोमेटिकली आप यही बोलोगे कि मैंने बाहर से जो खाया था मैं उसकी वजह से, आप ये मानोगे, मतलब हर कोई यही कहेगा कि उसी की वजह से बीमार, कोई भी आपको ये नहीं कहेगा कि नहीं उसकी वजह से। हम उसी चीज़ को अज्यूम करेंगे जो हमने देखा कि हमने कुछ नॉर्मल रूटीन से हटके किया और उसी वजह से हम बीमार हुए। ऐसा हो सकता है कि उसके रीजंस कुछ और भी हों। ये हो सकता है कि आ, पहले से कोई चीज़ आपने ली थी जिसका असर बाद में हुआ है, या मौसम उस टाइम कुछ ऐसा था कि आप गर्मी से बाहर एकदम ली, एसी से बाहर तुरंत एकदम गर्मी में चले गए, उस वजह से आपको उल्टियाँ आनी शुरू हो गई। रीज़न्स तो बहुत हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि आपने देखा कि आप नॉर्मल रूटीन से हट के आपने कोई चीज़ करी और उसके एकदम बाद आप बीमार हुए, तो आप उसी को मान लोगे कि मैं उसी वजह से बीमार हुआ हूँ। जब हम ऐसे अज्यूम कर लेते हैं कोई चीज़ और उसको बिलीव करते हैं कि वही रीज़न है, उसको बोलते हैं POST HOC FALLACY.
तो the concept of POST HOC FALLACY says that it is a tendency of human to arrive at conclusion और prediction when two factors go together. जब दो चीज़ें एक साथ होती है ना, तब यह होता है कि एक के साथ ही दूसरी चीज़ हो गई। तो जैसे हमने देखा कि एक्स और वाई के रिलेशनशिप में दोनों साथ होने चाहिए, तो हम ये कहेंगे कि वो एक्स की वजह से वाई हुआ है। सेम चीज़ कई बार गलती से भी हो जाता है कि एक चीज़ की वजह से दूसरी चीज़ नहीं भी होती तो भी वो साथ साथ हो जाते हैं, तो हम यही कहते हैं कि उस वजह से हुआ है, ठीक है। अब जैसे इसके पीछे काफ़ी सारे सुपरस्टिशंस भी है, कोई कहीं जा रहा था, उसके सामने से काली बिल्ली रास्ता काट गई और उसका काम ख़राब हो गया उसी टाइम, तो उसने यही कहा ना कि नहीं ये इसी वजह से हुआ है क्योंकि मेरे सामने से काली बिल्ली क्रॉस करके गई। तो ये इस तरह के सुपरस्टिशन इसीलिए बने हैं क्योंकि वो कोई दो चीज़ें अगर एक साथ होती हैं तो ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि ये मान लेना कि उसकी वजह से ही वो चीज़ हुई है, that is POST HOC FALLACY. तो one is the cause and another is the effect. जब वो बहुत एक साथ हो जाता है, चाहे वो उसका कॉज ना भी हो। अब जैसे एग्जांपल दे रहे हैं, मान लो कोई ये कहे कि चाइल्ड डेलिंक्वेंसी, जो चाइल्ड क्राइम करते हैं वो पेरेंटहुड के इस वजह से ही करते हैं क्योंकि उनके पेरेंट्स उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली कंट्रोल्ड रखते हैं, डिसिप्लिन उनको कुछ करने नहीं देते, या पेरेंटहुड बहुत ख़राब होता है, पेरेंट्स घर में वॉयलेंस करते हैं, ऐसा मान ऑटोमेटिकली मान लिया जाता है कि चाइल्ड डेलिंक्वेंसी पेरेंटिंग की वजह से होती है, गलत पेरेंटिंग की वजह से। जबकि कई बार ये भी होता है, देखा गया है कि पीयर ग्रुप भी बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है, कि फ्रेंड्स भी ऐसे हो सकते हैं जिसकी वजह से उसने ऐसा किया। तो ये जैसे एग्जाम्पल दिया है कि POST HOC FALLACY भी एक डिसएडवांटेज होती है कई बारी जब हम एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च में हम कंक्लू कॉज ढूँढने की कोशिश करते हैं और हम अज्यूम कर लेते हैं कि वो चीज़ उसके साथ हुई थी, इसका मतलब वही है रीज़न, उसी वजह से हुआ था। तो now I think this chapter is finished. तो हमारा यूनिट टू भी अब ख़त्म हो गया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम यूनिट थ्री स्टार्ट करेंगे। आई होप आपको समझ में आ गया हो और अच्छा लगा तो please like, share and subscribe and thanks for watching.